नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, खुशी की बात यह है कि धीरे धीरे कोरोना का संक्रमण कम होता जा रहा है और उसी के साथ हम लोग की परीक्षाएं होने की संभावनाएं भी बढ़ती जा रही हैं और साथ साथ आप लोग की एक ऐसी टेस्ट सीरीज की भी मांग बढ़ती जा रही है जिसमें हर विषय और उसका हर टॉपिक कवर हो। तो इन सबको देखते हुए री एजुकेशन टीम ने यह निर्णय लिया है कि आप लोग का प्रतिदिन शाम चार बजे री एजुकेशन के टेलीग्राम ग्रुप पर टेस्ट होगा और उस टेस्ट के तुरंत बाद उस टेस्ट के तुरंत बाद आपको वीडियो सलूशन भी मिल जाएगा। तो जिन बच्चों ने क्वेश्चन को गलत किया है या उनको क्वेश्चन में कुछ नहीं समझ में आया है, वे उस वीडियो को देखकर अपनी जो कोई गलत क्वेश्चन को सही कर सकते हैं या उनके अंदर जो शंका समाधान शंका है उसका समाधान कर सकते हैं। और ये जो टेस्ट होगा हमारा, ये सोमवार से शनिवार तक होगा, प्रतिदिन शाम चार बजे। जो लोग हमारे चैनल से वहाँ जुड़ चुके हैं, टेलीग्राम ग्रुप पर जो जुड़ चुके हैं उनको मालूम है, जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूं कि आप अपने टेलीग्राम चैनल पे जाइए, वहां पर सर्च बॉक्स में ReEducation IAS academy लिखकर सर्च कीजिए, आपको हमारा ये ग्रुप मिल जाएगा। आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और प्रतिदिन शाम चार बजे आकर वहाँ पे टेस्ट दीजिए और उसके बाद आप वीडियो सलूशन देखकर अपनी परीक्षा को परीक्षा की तैयारी को एक नया धार दीजिए। ठीक है, तो देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज शाम आप लोग इसका टेस्ट देंगे, वीडियो पहले बना ले रहे हैं जिससे टेस्ट के बाद आपको वीडियो प्रोवाइड किया जा सके। पहला क्वेश्चन है कि पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का सऊदी अरब में हुआ। ठीक है, सबसे पहली बात है कि उनका जन्म कब हुआ? 570 ईस्वी में। कहाँ हुआ? मक्का में। उनको ज्ञान की प्राप्ति कब हुई? तो उनको ज्ञान की प्राप्ति मोहम्मद साहब को 610 ईस्वी में हीरा नामक पहाड़ी पर हुई। ठीक है, उसी के साथ मैंने कुछ और ईयर लगा दिए हैं, ये भी महत्वपूर्ण वर्ष हैं। 622 ईस्वी में मोहम्मद साहब मक्का से मदीना की यात्रा की। 632 ईस्वी में मोहम्मद साहब की मृत्यु हो गई मदीना में। ठीक है, उसी के साथ हम दो ईयर और देख लेते हैं, वो भी महत्वपूर्ण ही हैं, 661 ईस्वी और 680 ईस्वी। 661 ईस्वी में मोहम्मद साहब के दामाद अली की हत्या कर दी जाती है और 680 ईस्वी में अली के पुत्र हुसैन की भी करबला इराक में हत्या कर दी जाती है। तो इस प्रकार हमने टेस्ट में केवल एक क्वेश्चन हल किया, लेकिन जब हमने इसका वीडियो सलूशन देखा तो कम से कम हमने चार से पाँच क्वेश्चन हल कर लिए। ठीक है, तो आप टेस्ट दीजिए, टेस्ट के बाद आप वीडियो सलूशन देखिए, आपके बहुत से क्वेश्चन हल हो जाएंगे। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सिंध के शासक दाहिर के शासनकाल में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया। तो कहने का मतलब यह कि जब मोहम्मद बिन कासिम सिंध पर आक्रमण किया, उस समय शासन किसका था सिंध पर? दाहिर का। उसमें शासन किसका था? दाहिर, वहाँ का राजा दाहिर था। तो ये पूछ रहा कब आक्रमण किया था, तो उसने आक्रमण किया था 712 ईस्वी में। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में दाहिर पर शासन किया। और उसका मेन उद्देश्य क्या था? उसका मेन उद्देश्य था कि धन दौलत को लूटना। अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन गजनी राजवंश का संस्थापक था? गजनी राजवंश का जो संस्थापक था वो था अल्पतगीन। ठीक है, अल्पतगीन कौन था? गजनी राजवंश का संस्थापक था। तो सुबुक्तगीन कौन था? सुबुक्तगीन जो था वो अल्पतगीन का क्या था? गुलाम था। ये जो सुबुक्तगीन है इसका क्या था? गुलाम था। बाद में अल्पतगीन ने इसकी अपनी बहन की शादी इससे कर दी, ये उसका दामाद हो गया। सुबुक्तगीन कौन हो गया? अल्पतगीन का दामाद। इससे जो लड़का पैदा हुआ उसका नाम क्या था? महमूद गजनी। ठीक है, उसका नाम क्या था? महमूद गजनी। यामुनुद्दौला जो है वो महमूद गजनी का क्या नाम है? एक उपनाम है। ठीक है, एक उपनाम है। हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि महमूद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया। कारण एक ये कथन है कि महमूद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, उसका कारण यह है कि वह भारत में अस्थायी मुस्लिम शासन की स्थापना करना चाहता था। नहीं, वे भारत पर अस्थायी मुस्लिम शासन की स्थापना नहीं करना चाहता था, वो केवल यहाँ से धन दौलत लूटना चाहता था। इसलिए आप इस तरह देखिए कि ये लोग इराक या सऊदी अरब साइड रहते थे, वहाँ पे ना तो पेड़ पौधे थे, खाने के लिए वहाँ कुछ नहीं था, ये डाकुओं की तरह रहते। जैसे हमारे यहाँ चंबल बीहड़ में डाकू हैं, उनका क्या काम, वो गांव में आते हैं, वहाँ पे रहने के लिए थोड़े आते हैं, वे आते हैं, लूटते हैं, चले जाते हैं। वही काम महमूद गजनी का था। वो भारत में क्या करना था, वे केवल धन दौलत लूटने के लिए आते थे। वो सत्रह बार आक्रमण किया और हर बार उसका कारण ये था कि आता, धन दौलत लूटता और चला जाता। राज करने की बात तब आई, जैसे अगर किसी गांव से बराबर डाका पड़ रहा है तो गांव कमज़ोर हो जाएगा, जब कमज़ोर हो जाएगा तो जो डाकू है उस गांव में आके रहने लगेंगे। ये बात अलग होगी, रहने वाली बात बात की है, लेकिन शुरू में उनका क्या काम था, वे केवल यहाँ पे धन दौलत लूटना चाहते थे। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन इसका हो जाएगा, ए सही है परंतु आर गलत। ठीक है, ए सही है परंतु आर गलत। अगला प्रश्न हम लोग देखें, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो इसका दरबारी इतिहासकार कौन था? उतबी। ठीक है, इसका दरबारी इतिहासकार कौन था? उतबी। तो फिरदौसी, फिरदौसी भी उसके दरबार में रहता था। फिरदौसी की एक चर्चित रचना है शाहनामा। ठीक है, फिरदौसी की चर्चित रचना क्या है? शाहनामा। और चंद्रबरदाई कौन था? चंद्रबरदाई जो था ये हमारे राजा पृथ्वीराज चौहान का मित्र था।
इसे क्या नाम है? इसे कहा जाता है हिंदी का पहला कवि। और इसकी एक महत्वपूर्ण रचना है पृथ्वीराज रासो। ये पृथ्वीराज चौहान का मित्र था। इसने एक रचना लिखी जिसका नाम है पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो को हिंदी की पहली रचना माना जाता है। इसको हिंदी का पहला कवि माना जाता है चंद्रबरदाई को, और इसकी रचना पृथ्वीराज रासो को हिंदी की पहली रचना मानी जाती है। तो इस प्रश्न से हमने भी तीन और उत्तर देख लिए। ठीक है, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कि महमूद गजनी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार अल बरूनी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो सबसे पहली बात यह है कि महमूद गजनी के साथ कौन सा इतिहासकार आया था? वो था आपका अल बरूनी। ठीक है, अल बरूनी ये आया था। और उसके सापेक्ष कौन सा कथन सही नहीं है? पहला कथन वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, नहीं, यही कथन क्या है? गलत है। वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक नहीं था। बाकी ऑप्शन में उसका ग्रंथ उस समय के जीवांत भारत से प्रभावित था, हाँ ये है, जैसी उस समय भारत की स्थिति उसने वैसा ही लिखा था। वह संस्कृत का विद्वान था, हाँ, बाद में हम देखेंगे पुराणों को भी पढ़ता है। वह त्रिकोणमिति का भी विशेष ज्ञाता था, हाँ ये भी सही है। केवल वह धर्मनिरपेक्ष लेखक नहीं था अलबरूनी। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? अलबरूनी, क्योंकि वो संस्कृत का भी ज्ञाता था। ठीक है, संस्कृत का भी ज्ञाता था। और जो फिरदौसी है, उतबी है और फारूखी है, ये सब भी कहाँ रहते थे? अलबरूनी के साथ ही रहते थे। ठीक है, अलबरूनी के साथ ये सब रहते थे महमूद गजनी के दरबार में। ठीक है, तो इस प्रकार अगर पूछा जाए कि महमूद गजनी के दरबार में कौन-कौन रहते थे, तो अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी और फारूखी सब के सब रहते थे। फिरदौसी की जो रचना थी उसका नाम क्या है? शाहनामा। ठीक है, फिरदौसी की रचना क्या है? शाहनामा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए? ठीक, एक साथ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत करने वाला कौन था सुल्तान? सुल्तान महमूद गजनवी। ठीक है, सुल्तान महमूद गजनवी। और ये बात ये भी है कि गजनी ने, गजनवी मतलब महमूद गजनी ने सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण की थी। सबसे पहले अगर पूछा जाए सुल्तान की उपाधि किसने धारण की थी, तो आपका हो गया महमूद गजनवी। ठीक है, इसी ने सबसे पहले सुल्तान की उपाधि धारण की थी। अगले प्रश्न पर हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि महमूद गजनवी ने निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध मंदिर पर 1025 ईस्वी में धावा बोला और लूटा? उनका काम ही था लूटपाट करना, डाकू जैसे वो रहते थे।
उन्होंने एक सौ एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में हमारे सोमनाथ मंदिर को लूटा, ठीक है। सोमनाथ मंदिर को वे लूटे। सोमनाथ मंदिर को जब लूट के वापस जा रहे थे तो जाटों ने क्या किया था, महमूद गजनी पर आक्रमण किया था और कुछ धन लूट लिए थे। इसके लिए महमूद गजनवी एक हज़ार सत्ताईस में फिर वापस भारत आया था जाटों से लड़ने। वो उसकी अंतिम लड़ाई थी और एक हज़ार तीस ईस्वी में गजनी की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। एक हज़ार सत्ताईस में वो फिर आता है जाटों से लड़ने और एक हज़ार तीस ईस्वी में गजनी की मृत्यु हो जाती है। ये दो क्वेश्चन हम लोग और देख लेते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है हमारा? अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गोरी को सबसे पहले ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पाटन गुजरात में किसने पराजित किया था, ठीक है। पाटन गुजरात में ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में मोहम्मद गोरी को सबसे पहले मूल राज द्वितीय या भीम द्वितीय ने पराजित किया था। किसने पराजित किया? मूल राज द्वितीय या भीम द्वितीय ने, ठीक है। अगले प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है। इसमें पृथ्वीराज चौहान ने पृथ्वीराज चौहान ने क्या किया था? गोरी को प्राप्त किया था, ठीक है। तराइन के द्वितीय युद्ध जो हुआ था वो ग्यारह सौ बानवे में हुआ, ठीक है। तराइन का प्रथम युद्ध जो हुआ वो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने गोरी को हरा दिया। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे हुआ, जिसमें गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। ये युद्ध इस तरह मानिए जैसे तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने गोरी को हराया, मान लो उसने पीसीएस प्री पास किया और मेंस क्या था, गोरी को मार देना, तो पृथ्वीराज चौहान ने मेंस नहीं दिया, उन्होंने गोरी को नहीं मारा, ठीक है। अब गोरी क्या है, प्री पास नहीं कर पाया, प्री परीक्षा पास नहीं कर पाई, तो इसको आया गुस्सा हुआ, अपने गया रूम में। ये परीक्षा देने के बाद परीक्षा सेंटर से सीधे कहाँ चला गया, घर नहीं गया, ये अपने राज्य वापस नहीं गया, अपनी छावनी चला गया। कौन? गोरी। वहां पर उसने एक साल लड़ाई की, कैसे लड़ाई करना है, कैसे नेतृत्व करना है, इन सब के बारे में उसने शिक्षा ली, अपने सैनिकों को तैयार किया। मतलब एक साल गोरी ने तैयारी की, ठीक है। फिर लड़ाई हुई, मतलब फिर एग्जाम हुआ, जिसमें प्री परीक्षा तो गोरी ने पास ही की, उसने मेंस भी पास कर दी। मेंस का मतलब क्या हुआ, पृथ्वीराज चौहान को उसने मार दिया। तो कहने का मतलब ये है कि जो तराइन की पहली लड़ाई हुई थी उसमें पृथ्वीराज चौहान ने गोरी को हराया।
पृथ्वीराज चौहान ने गोरी को हराया लेकिन मारा नहीं। दूसरी लड़ाई तराइन की हुई, उसमें गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया और मार भी दिया, ठीक है। चंदावर का युद्ध जो हुआ ग्यारह सौ तिरानवे लिखा है, ये गलत है। चंदावर का युद्ध जो हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे हुआ में हुआ था, ठीक है, ये गलत है। ग्यारह सौ चौरानवे हुआ था जयचंद के खिलाफ, ठीक है, राजा जयचंद के खिलाफ हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। और पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था, ये सही है। बाबर ने इब्राहिम लोदी को इसमें हराया था। अगले प्रश्न पे हम लोग बढ़ते हैं कि वह युद्ध जिसने भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, मतलब वह युद्ध कौन था जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, वो तराइन की द्वितीय युद्ध था, ठीक है। प्रथम युद्ध में तो गोरी खुद हार गया था, पृथ्वीराज चौहान ने गोरी को हराया, लेकिन गोरी की बात यह थी वह लौट कर अपने राज्य नहीं गया, वह अपनी छावनी में गया, पूरे एक साल युद्ध की तैयारी की, फिर तराइन की द्वितीय युद्ध लड़ा। द्वितीय युद्ध में उसने पृथ्वीराज चौहान को हराया और हराने के बाद क्या किया, उसको मार भी दिया। मारने के बाद क्या हुआ, मुस्लिम शक्ति की स्थापना भारत में हो गई। तो भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना कब हुई, तराइन के द्वितीय युद्ध में, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध हमने आपको बताया कि पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, ये हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। और पानीपत का द्वितीय युद्ध जो हुआ था वो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था और ये युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। ये युद्ध कब हुआ था, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। तो मुस्लिम शक्ति की स्थापना कब हुई, तराइन के द्वितीय युद्ध में। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है, ठीक है। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है, तो ये मोहम्मद गोरी, ठीक है। इसका सही उत्तर जो है मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी ने जो सिक्के चलाए उस पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है, ठीक है। हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त की तथा नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया, ठीक है। मोहम्मद गोरी के किस दास ने बिहार और बंगाल पर तो विजय प्राप्त की, साथ में क्या किया उसने, नालंदा, उसने क्या किया, बिहार पे विजय प्राप्त की, बंगाल पे विजय प्राप्त की और नालंदा जो विश्वविद्यालय था उसको ध्वस्त कर दिया। ये काम किया था किसने, बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। ये काम किसने किया था, बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। और इसमें जो और ऑप्शन है उसको हम लोग देख लेते हैं। गोरी का जो गुलाम था वो कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। गोरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक।
और इल्तुतमिश कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, इसलिए इल्तुतमिश को क्या कहा जाता है? गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है, ठीक है। हम अगले प्रश्न पर अपने बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान की? तो ये प्रथम अक्ता प्रदान की थी मोहम्मद गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम अक्ता मोहम्मद गोरी ने प्रदान की थी, ठीक है। अगला प्रश्न है, तो इस प्रश्न में थोड़ा और व्याख्या देख लेते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम एकता प्रदान कर दी। कुतुबुद्दीन ऐबक क्या था? बारह सौ छह ईस्वी में वो गद्दी पर बैठा, ठीक है, बारह सौ छह ईस्वी में गद्दी पर कुतुबुद्दीन ऐबक बैठा। ये एक गुलाम था किसका? गोरी का, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, इसने आग लाहौर में अपनी क्या बनाई? अपनी राजधानी बनाई। लाहौर में इसने क्या बनाई? अपनी राजधानी बनाई। लेकिन इसको डर था किससे? यलदौज और नसरुद्दीन कुबाचा से। इन दोनों से डर था क्योंकि ये भी गुलाम था, ये लोग भी गुलाम थे। इन लोगों को भी ये इनको दिल्ली दे दिया गया था यलदौज को, और कुबाचा कुतुबुद्दीन ऐबक के बगल में ही अपना शासन करता था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक को नसरुद्दीन कुबाचा और यलदौज से था डर कि ये हमारे इस पे लाहौर पर आक्रमण करके ये हमें अपदस्थ कर देंगे। तो इससे बचने के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया, इसने अपनी बहन की शादी किससे कर दी? कुबाचा से। तो इससे रिश्ते अच्छे हो गए। इसने अपने बहन की शादी किससे कर दी? कुबाचा से। इससे अब कुबाचा की रिश्ते बन गए तो संबंध अच्छा हो गया, इससे अब डर खत्म हो गया। और यलदोज से अब भी कुतुबुद्दीन ऐबक को डर था, इसलिए ये कभी भी लाहौर से दिल्ली नहीं गया, ठीक है, कभी भी दिल्ली नहीं गया, ठीक। ये बात हो गई कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में, ठीक है। बारह सौ दस, बारह, बारह सौ छः ईस्वी में ये गद्दी पर बैठा था। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, गुलाम वंश के संस्थापक अर्थात प्रथम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक या प्रथम शासक जो था वो हमारा क्या था? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था? गुलाम वंश का प्रथम शासक था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद मरने के बाद बारह सौ दस ईस्वी में ये मरा कुतुबुद्दीन ऐबक चौगान खेलते हुए। तो उसके बाद शासक कौन बना? आराम शाह बना, ठीक है। उसके बाद शासक बना आराम शाह। ये थोड़े दिन रहा, आराम शाह को इल्तुतमिश ने मार दिया, ठीक है।
इल्तुतमिश ने आराम शाह को मार दिया और 1211 ईस्वी में खुद सुल्तान बना, ठीक है। उसके बाद जब 1236 ईस्वी में 1236 ईस्वी में इल्तुतमिश की मृत्यु हुई तो रुकनुद्दीन फिरोज क्या था, फिर उसके बाद ये सुल्तान बना था। तो गुलाम वंश का संस्थापक कौन हुआ? कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद कौन शासक बना? आराम शाह। उसके बाद इल्तुतमिश, उसके बाद रुकनुद्दीन फिरोज। ये इसी का बेटा था जो बहुत दिन तक शासन नहीं कर पाया। जब ये शासन कर रहा था तो इसका इसकी जो माँ है तुर्कान बाई, ये छाई रही। फिर इसको हटा दिया गया और इसको अपदस्थ करके रजिया सुल्तान को गुलाम वंश का अगला सुल्तान बनाया गया, ठीक है। हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि लाख बख्श कहे जाने वाले कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी कहाँ थी? लाहौर। हमने बताया कि ये लाहौर से कभी दिल्ली नहीं आया। क्यों? क्योंकि दिल्ली में कौन बैठा था? यलदौज, ठीक है। यलदौज जो बैठा था दिल्ली में बैठा था। कुबाचा से तो अपनी बहन की शादी कुतुबुद्दीन ऐबक ने कर ली, उससे खतरा नहीं था, यलदौज से खतरा था। तो इसने अपनी राजधानी लाहौर बनाई और पूरी ज़िंदगी लाहौर ही रहा। 1210 ईस्वी में जब मरा तो लाहौर में मरा और दिल्ली ये कभी आया नहीं, ठीक है। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई? तो सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की जो मृत्यु हुई थी ये चौगान की क्रीड़ा खेलते समय हुई थी, ठीक है। चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न हमारा है कि दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपनी साम्राज्य की राजधानी बनाया? तो नियमित सिक्के जारी करने वाला तथा दिल्ली को अपनी राजधानी बनाने वाला कौन था? इल्तुतमिश था, इल्तुतमिश था। क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक क्या था, कभी दिल्ली आया ही नहीं तो वो दिल्ली को राजधानी बना नहीं सकता, ठीक है। आराम शाह तो, तो आठ दस महीने वो शासन किया, इल्तुतमिश ने उसको मार दिया, मारने के बाद खुद सुल्तान बन गया। और इल्तुतमिश ने ही सबसे पहले दिल्ली को अपनी राजधानी बनाई, ठीक है। इल्तुतमिश ने ही सबसे पहले राजधानी बनाई। अगले प्रश्न पे अगर हम बढ़ें और इल्तुतमिश के बारे में और दो चार बातें देख लेते हैं कि जो कुतुब मीनार की नींव, जिस कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी, उस कुतुब मीनार को पूरा करने की जिम्मे पूरा किसने किया? इल्तुतमिश ने किया। कुतुब मीनार बनवा के पूरा किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। दूसरी बात यह है कि इसने सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए। इल्तुतमिश ने क्या किया? शुद्ध अरबी सिक्के, अरबी सिक्के सबसे पहले जारी किए इल्तुतमिश ने, ठीक है। इक्ता प्रणाली शुरू की किसने? इल्तुतमिश ने। इक्ता पर चालीस गुलामों के सरदारों के संगठन बनाया जो तुर्कान ए चिहलगानी कहलाता था, ठीक है। चालीस गुलाम सरदारों का संगठन बनाया जिसे तुर्कान चिहलगानी कहा जाता था। सर्वप्रथम इसने दिल्ली में अमीरों का दमन कर दिया। तो ठीक है, इतनी बातें क्या हमें जानने योग्य हैं इल्तुतमिश के बारे में कि उसने कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण करवाया था, सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी कराए थे, तीसरा इक्ता प्रणाली शुरू की थी, चालीस गुलाम सरदारों का संगठन बनाया जो तुर्कान चिहलगानी के नाम से जाना जाता था, और दिल्ली में अमीरों का इसने दमन कर दिया। दूसरी बात यह है कि जो हमारा गोरी था, गोरी का गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। ठीक है, इसीलिए इसे गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। ठीक, अगले प्रश्न में हम लोग बढ़ते हैं। और इल्तुतमिश का गुलाम कौन था? बलबन। ठीक है, बलबन कौन था? इल्तुतमिश का भी गुलाम था। ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? एक मस्जिद है। ठीक है, यह एक मस्जिद है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने दो तीन चीजें किया था। उसने क्या किया? एक ढाई दिन का झोपड़ा बनाया। ठीक है, ढाई दिन के झोपड़ा क्या था? एक मस्जिद थी। दूसरा उसने कुतुब मीनार की नींव डाली थी। उसके बाद उसने कुबुत उल इस्लाम मस्जिद भी एक अजमेर में बनवाई थी। ठीक है, अजमेर में क्या बना? दिल्ली में उसने कुबुत उल इस्लाम मस्जिद बनवाई थी और अजमेर में उसने ढाई दिन का झोपड़ा बनाया था। और इसको बहुत ज़्यादा दान देने वाला था, लाख बख्श कहा जाता था। और ये पोलो खेलते हुए घोड़े से गिरकर चोट लगी और बाद में ये मर गया। ठीक है, अगले प्रश्न पे हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था? उसने उसकी नींव रखी तो योगदान हो गया। इल्तुतमिश ने उसको पूरा करवाया तो इसका भी योगदान था। फिरोज तुगलक के समय में क्या हुआ था? फिरोज तुगलक के समय में जो कुतुब मीनार था उसकी जो चौथी मंजिल थी ये क्षतिग्रस्त हो गई, तो इसने इसके स्थान पर दो मंजिल और बनवा दी। ठीक है, तो इसने भी योगदान दिया। अगर किसी ने नहीं योगदान दिया तो गयासुद्दीन तुगलक ने। ठीक है, इसने कुतुब मीनार के निर्माण में कोई योगदान नहीं दिया था। ठीक है, अगले प्रश्न में हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी? मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान थी। ठीक है, रजिया सुल्तान कौन है? यह इल्तुतमिश की बेटी है। ठीक है, ये इल्तुतमिश की बेटी है जिसे जो क्या नाम है, प्रथम महिला सुल्तान है। यह अपने दरबार में चोंगा जिसे काबा कहा जाता है या कूल्हा टोपी पहनकर खुले मुंह जाती थी। ठीक है, यह खुले मुंह जाती थी। बाद में इसको अपदस्थ कर दिया गया। इसने अल्तुनिया से शादी की, कोशिश की कि फिर से सुल्तान बन जाए, लेकिन ये बन नहीं पाई। बाद में 1240 ईस्वी में कैथल के निकट इसकी हत्या कर दी जाती है। ठीक है, कैथल के निकट 1240 ईस्वी में इसकी हत्या कर दी जाती है। अगले प्रश्न पर हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खान, जिसका मूल नाम तेमुजिन या तेमुचिन है, भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर निम्न में से किसके काल में आया था? तो ये आया था इल्तुतमिश के काल में, ठीक है, ये इल्तुतमिश के काल में आया था। इसका एक दुश्मन था जलालुद्दीन, उसी का पीछा करते हुए, लेकिन इल्तुतमिश ने क्या किया, इल्तुतमिश ने जलालुद्दीन को अपने यहाँ पनाह नहीं दिया, तो फिर चंगेज खां क्या था, सिंधु नदी के तट से ही वापस लौट गया, ठीक है। चंगेज खां सिंधु नदी के तट से वापस चला गया, इल्तुतमिश ने जलालुद्दीन को पनाह नहीं दी थी, ठीक है। अगले प्रश्न में हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि गयासुद्दीन बलबन, जिसके विषय में कहा जाता है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई, ठीक है, बलबन के बारे में कहा जाता है उसने रक्त और लौह की रक्त नीति अपनाई। अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद, मतलब अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद, तो बटोरने के बाद उसने कौन सी भव्य उपाधि धारण की? तो उसने जो भव्य उपाधि धारण की उसी का नाम है जिल्ले इलाही, ठीक है। उसने जो उपाधि धारण की उसका नाम क्या है? जिल्ले इलाही, ठीक। तो हम अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने भारत के प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नवरोज, भारत में प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नवरोज को आरंभ किया? नवरोज को आरंभ करने का काम किसने दिया? गयासुद्दीन बलबन, ठीक है। बलबन का पूरा नाम भी पूछा जाता है, तो बलबन का पूरा नाम क्या है? गयासुद्दीन बलबन, ठीक है, गयासुद्दीन बलबन उसका पूरा नाम है। इसने सिजदा और पबोस नामक दो प्रथाएं और शुरू की थी, ठीक है। बलबन ने सिजदा और उपवेश भी शुरू किया, उसने नवरोज उत्सव मनाने के लिए बोला, लौह एवं रक्त की इसने नीति अपनाई थी, ठीक है। नसरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी, थी, ठीक है। एक नसरुद्दीन महमूद थे, इससे पहले शासक थे, इससे पहले सुल्तान थे नसरुद्दीन महमूद, इसने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी, ठीक है, उलूग खां की उपाधि दी थी। और सबसे बड़ी बात है, अमीर खुसरो जिसे भारत का तोता कहा जाता है, वो बलबन के दरबार में रहते रहते थे, ठीक है, वो बलबन के दरबार में रहते थे, ठीक है। ये चीज़ें हो गई बलबन के बारे में। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? उसने नियामत एक खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, हाँ ये बात सही है। उसने इक्तादारी प्रथा प्रारंभ की, नहीं ये गलत है। इक्तादारी प्रथा किसने प्रारंभ की थी? ये इल्तुतमिश ने की थी, ठीक है, इल्तुतमिश ने इक्तादारी प्रथा शुरू की थी। हमने आपको बताया था गोरी का गुलाम कौन था? गोरी कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश का गुलाम कौन था? बलबन था, ठीक है, उसका गुलाम कौन था? बलबन था, इसलिए इसको गुलाम वंश भी कहा जाता था। तो इक्तादारी किसने शुरू की थी? इल्तुतमिश ने। तुर्क तो उसने तुर्कान चहलगानी का प्रभाव समाप्त किया, हाँ तुर्कान चहलगानी भी शुरू किसने की थी? इल्तुतमिश ने, और उसके प्रभाव को खत्म कर दिया किसने? बलबन ने।
उसके बाद ये कि उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया। हाँ, बंगाल में जो विद्रोह हुआ था उसको उसने बहुत ही विविधता से दमन किया था, ठीक है, बहुत से बहुत ही विविधता से दमन किया था। इसने तुर्कान ने चहलगानी समाप्त किया, इसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया और इक्तादारी जो थी वो, वो इल्तुतमिश ने शुरू की थी। ये बात हो गई। अगला प्रश्न है, रजिया बेगम को सत्ताच्युत मतलब सत्ता पे हटाने करने का किसका हाथ था, मतलब किसने हटाया था? तो ये तुर्कों ने हटाया था, ठीक है, तुर्कों ने रजिया सुल्तान को सत्ता से हटाया था। उसके बाद रजिया रजिया सुल्तान ने अल्तुनिया से शादी की, सोचा कि इसके माध्यम से हम सत्ता पर काबिज हो जाएंगे, लेकिन ये हो नहीं पाया। बारह सौ चालीस ईस्वी में कैथल के पास इसकी हत्या कर दी, डाकू ने हत्या की, किसने मारा, लेकिन सत्रह सौ चालीस में इसकी बारह सौ चालीस ईस्वी में इनकी हत्या कर दी जाती है, ठीक है, रजिया बेगम की। अगले प्रश्न को हम देखते हैं, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपनी शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा था? ठीक है, खलीफा का सहायक अपने आप को कहा था गयासुद्दीन बलबन ने, ठीक है, गयासुद्दीन बलबन ने अपने आप को क्या कहा था? खलीफा का सहायक कहा था। और गयासुद्दीन बलबन को नसरुद्दीन महमूद ने क्या उलूग खां की उपाधि थी। बलबन ने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी, इसने नवरोज प्रथा शुरू की थी, इसने सिजदा और पबोस की भी शुरुआत की थी, ठीक है। और बलबन बारह सौ छाछठ ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली में बैठा था, ठीक है, बारह सौ छाछठ ईस्वी में, ठीक है, बारह सौ छाछठ ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर बलबन बैठा था, ठीक है, ये बात हो गई। अगला प्रश्न देखते हैं। अब यही बस आपके पच्चीस छब्बीस जो कोई कुछ जितने भी क्वेश्चन थे यहाँ पे कुल मिलाकर अट्ठाईस क्वेश्चन थे, अट्ठाईस क्वेश्चन समाप्त हुए। आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कृपया बताइएगा। क्या इससे भी ज़्यादा डिटेल में आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए, आप ये भी कमेंट करके लिखिएगा। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिए। हमारी कोशिश ये रहेगी कि जो एक अगस्त अभी निर्धारित है आरओ परीक्षा, उसको ध्यान में रखते हुए टेस्ट सीरीज कराई जाए और जितने भी प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं उनको टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपको हल कराया जाए, जिससे एग्जाम में आप अच्छे से अच्छे मार्क लाने में सफल हों। तो इसी के साथ इस लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। जय हिंद, जय भारत।